हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम दीपेंद्र है। स्वागत है मेरे ऑनलाइन पाठशाला एग्जाम SUPER SUNDAY में। आज के सेशन में हम पढ़ेंगे पूर्वोत्तर स्टेट असम के बारे में। इसके पिछले वाले सेशन में हमने अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा पढ़ चुके हैं, ठीक है। अर्थात हम सेवन स्टेट्स के छः स्टेट हम पढ़ चुके हैं, सातवां स्टेट आज हम पढ़ेंगे असम के बारे में, ठीक है। असम को हम इन बिंदुओं के आधार पर पढ़ेंगे। पहले हम पढ़ेंगे उसका परिचय, स्थापना, भाषा, भौगोलिक तथ्य के बारे में अध्ययन करेंगे तथा brahmaputra नदी जो इसकी सबसे बड़ी नदी है इसके बारे में, खनिज संपदा के बारे में कि किन किन जगहों पर यहाँ पर खनिज पाया जाता है, पेट्रोलियम तथा प्राकृतिक गैस पाए जाते हैं। वन्य वन्य जीवन के अंतर्गत हम पढ़ेंगे कौन कौन से यहाँ पर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है तथा कौन कौन से यहाँ पर आपके जो जंतुओं को संरक्षण प्रदान किया जाता है, प्रमुख नृत्य कौन सा है, प्रमुख व्यक्तित्व, असम के प्रमुख व्यक्तित्व के बारे में भी हम पढ़ेंगे, कौन कौन से यहाँ पर प्रमुख फेमस व्यक्ति भी हुए हैं तथा Bodo Peace Accord अर्थात बोडो शांति समझौता भी पढ़ेंगे, ठीक है। तो शुरू करते हैं असम के बारे में। तो देखिए, असम पूर्वोत्तर भारत का एक राज्य है। असम को पूर्वोत्तर राज्यों का प्रवेश द्वार तथा पूर्वोत्तर राज्यों का प्रहरी भी कहा जाता है, ठीक है। क्योंकि जब हम नॉर्थ ईस्ट के किसी भी स्टेट में प्रवेश करते हैं तो सबसे पहले हम असम में प्रवेश करते हैं, ठीक है। इसके बाद हम नॉर्थ ईस्ट में जाते हैं। तो असम को पूर्वोत्तर राज्य का प्रहरी तथा पूर्वोत्तर राज्यों का प्रवेश द्वार भी कहा जाता है, ठीक है। इसके बाद देखिए पॉइंट नंबर टू में देखते हैं कि हम जो असम है ये किस प्रकार का शब्द है। देखिए, ये संस्कृत भाषा से लिया गया एक शब्द है जिसका एक शाब्दिक अर्थ होता है वह भूमि जो समतल नहीं है, ठीक है। असम संस्कृत भाषा से लिया गया शब्द है, इसका शाब्दिक अर्थ होता है वह भूमि जो समतल नहीं है। इसके अलावा जो असम है इसका नामकरण किस वंश के आधार पर हुआ था, ठीक है। तो मध्यकाल में एक वंश था म्यांमार के, जो यहाँ पर आपका बगल में सीमावर्ती आपका एक राय देश है म्यांमार, जिसको पहले प्राचीन बर्मा भी कहा जाता था। इस बर्मा में तत्कालीन शासक जो ताई विजेता थे, उस ताई विजेता ने असम पर अधिकार कर लिया था। उस व्यक्ति का नाम था चाउलुंग। चाउलुंग ने जब असम पर अधिकार कर लिया और एक नए वंश की स्थापना की, उस वंश का नाम था अहोम वंश। इस वंश के आधार पर इस असम का नाम पड़ा, अर्थात इस राज्य का नाम असम पड़ा अहोम वंश के आधार पर। तो किसने अब असम पर अधिकार कर लिया था? चाउलुंग ने अधिकार कर लिया था। कहाँ के शासक थे ये? म्यांमार के शासक थे, ठीक है। इसके बाद जो ये असम है, असम में कभी-कभी क्वेश्चन ये आ जाता है कि असम में प्राचीन काल में कौन सा वंश था। तो असम में प्राचीन काल में 350 से लेकर 1250 तक बर्मन वंश का शासन था। कौन, किस वंश का शासन था? बर्मन वंश का शासक था।
जिसके प्रसिद्ध शासक हुए हैं ग्रह बर्मन, भास्कर बर्मन तथा राज बर्मन, शैलेंद्र बर्मन। जब हम बर्मन वंश सिस्टम पढ़ेंगे तब इसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो प्राचीन काल में 350 से लेकर 1250 तक असम में बर्मन वंश का शासन था। इसके बाद 1250 से लेकर के 1826 तक अहोम वंशी राजाओं का शासन था। इसी अहोम वंश के आधार पर इस राज्य का नामकरण असम पड़ा है, ठीक है। 1826 में अहोम वंश का शासन 1826 तक चलता रहा। तो 24 जनवरी 1826 को ब्रिटिश इंडिया, ठीक है, जो शेष भारत में ब्रिटिश का शासन था उसको ब्रिटिश इंडिया बोलते हैं। ब्रिटिश इंडिया तथा अहोम वंशी राजाओं के बीच एक संधि हुई, एक ट्रीटी हुई, जिसको yandaboo treaty बोलते हैं। मैंने जो पिछले वाले सेशन में पढ़ाया था, शायद नॉर्थ ईस्ट के जो शायद अरुणाचल प्रदेश का पढ़ाया था या ना, मतलब जितने भी स्टेट पढ़ाया था वो मैंने कहीं ना कहीं yandaboo treaty के बारे में बताया था। तो yandaboo treaty हुई, अहोम वंशी राजाओं तथा ब्रिटिश इंडिया के बीच एक संधि हुई, उस संधि का नाम था yandaboo treaty. उस ट्रीटी के अकॉर्डिंग इस असम पर ब्रिटिश इंडिया का राज्य हो गया तथा अहोम वंश की समाप्ति हो गई, ठीक है। तो हमने परिचय में क्या-क्या पढ़ा है इसको हम नोट कर लेते हैं, नोट कर, नोट कर लेते हैं, नोट करिए। असम भारत का पूर्वोत्तर राज्य है, पहला पॉइंट नंबर वन, असम भारत का पूर्वोत्तर राज्य है। नंबर टू, असम पूर्वोत्तर राज्य का या पूर्व-, असम पूर्वोत्तर राज्यों का प्रहरी तथा पूर्वोत्तर राज्यों का प्रवेश द्वार भी कहा जाता है। नंबर टू, असम को पूर्वोत्तर राज्य का प्रहरी तथा पूर्वोत्तर राज्यों का प्रवेश द्वार भी कहा जाता है। नंबर तीन, असम नाम संस्कृत से लिया गया है, ठीक है, लिखिए असम नाम संस्कृत से लिया गया है जिसका शाब्दिक अर्थ होता है वह भूमि जो समतल नहीं है। असम नाम संस्कृत से लिया गया है जिसका शाब्दिक अर्थ होता है वह भूमि जो समतल नहीं है। असम को प्राचीन भारतीय ग्रंथों में, पॉइंट नंबर चार, असम को प्राचीन भारतीय ग्रंथों में कामरूप के नाम से अथवा प्राग ज्योतिषपुर के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। असम को प्राचीन भारतीय धर्म ग्रंथों में कामरूप तथा प्रयाग ज्योतिषपुर के नाम से भी जाना जाता है। पॉइंट नंबर चार, प्राचीन काल में 350 से लेकर 1250 तक, प्राचीन काल में 350 से लेकर 1250 एडी तक असम में बर्मन वंश का शासन था। प्राचीन काल में 350 से लेकर 1250 तक असम में बर्मन वंश का शासन था। पॉइंट नंबर पाँच, मध्यकाल में 1250 से लेकर मध्यकाल में 1250 से लेकर मध्यकाल में 1250 से लेकर 1250 से लेकर 1826 तक अहोम वंशी राजाओं का शासन था, ठीक है।
मध्यकाल 1250 से लेकर 1826 तक असम में अहोम वंशी राजाओं का शासन था। इसी वंश के आधार पर, इसी वंश के आधार पर असम का नाम असम रखा गया है, अर्थात इस राज्य का नाम असम रखा गया है। पॉइंट नंबर छः, असम के अहोम वंशी राजाओं, पॉइंट नंबर छः, असम के अहोम वंशी राजाओं तथा ब्रिटिश इंडिया के बीच, अहोम वंशी राजाओं तथा ब्रिटिश इंडिया के बीच 24 जनवरी 1826 को, 24 जनवरी 1826 को एक संधि हुई। असम के अहोम वंशी राजाओं तथा ब्रिटिश इंडिया के बीच 24 जनवरी 1826 को एक संधि हुई जिसका नाम यंडूब संधि है। क्या नाम है? यंडूब संधि या यंडूब ट्रीटी। इस संधि के अकॉर्डिंग ब्रिटिश इंडिया का असम पर अधिकार हो गया। इस संधि के अकॉर्डिंग ब्रिटिश इंडिया का असम में अधिकार हो गया। ठीक है, ये हमने परिचय के बारे में पढ़ा है। अब हम पढ़ेंगे इसकी स्थापना कि भारतीय मतलब भारत का राज्य कब बना। 26 जनवरी 1950 को असम भारत का राज्य बना। इसकी राजधानी दिसपुर है। क्या है? दिसपुर। ठीक है, ये है इसकी राजधानी दिसपुर है। 26 जनवरी 1950 को ये भारत का एक राज्य बना। इसकी अंतर नंबर पॉइंट नंबर टू नोट करिए, इसकी अंतरराष्ट्रीय सीमा उत्तर की तरफ भूटान के साथ शेयर होती है। ये आपका भूटान है। पहले पॉइंट में क्या लिखा? पहले पॉइंट में लिखे ये लिखा है असम राज्य की स्थापना 26 जनवरी 1950 को हुई है और इसकी राजधानी दिसपुर है। पॉइंट नंबर टू, इसकी अंतरराष्ट्रीय सीमा भूटान के साथ शेयर होती है अर्थात साझा होती है, उत्तर की तरफ भूटान के साथ साझा होती है। पॉइंट नंबर टू, असम की अंतरराष्ट्रीय सीमा उत्तर की तरफ भूटान के साथ साझा होती है और पश्चिम की तरफ बांग्लादेश के साथ साझा होती है। इधर आपका भूटान है और इधर आपका बांग्लादेश है, बांग्लादेश है। पॉइंट नंबर टू, असम की अंतरराष्ट्रीय सीमा उत्तर की तरफ भूटान के साथ साझा होती है और पश्चिम की तरफ बांग्लादेश के साथ साझा होती है। पॉइंट नंबर तीन समझते हैं। ये देखिए बांग्लादेश है, ये बांग्लादेश के पूर्व तरफ जितना भी आपका भारत का क्षेत्रफल है, सिर्फ मणिपुर को छोड़ करके, सिर्फ मणिपुर को छोड़ करके जितना भी क्षेत्रफल, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय, ये सभी असम के पार्ट हुआ करते थे। ठीक है, असम के पार्ट हुआ करते थे, लेकिन क्षेत्रीय मांगों के आधार पर एक संवैधानिक प्रक्रिया द्वारा उन्नीस सौ चौवन में नेफा के रूप में, फिर उन्नीस सौ बहत्तर में इसको यूटी का दर्जा दिया गया, उन्नीस सौ सत्तासी में इसको अरुणाचल प्रदेश में एक राज्य बनाया गया। इसी तरह नागालैंड को उन्नीस सौ तिरसठ में, मणिपुर पहले से एक राज्य बना हुआ था, मिजोरम को उन्नीस सौ बहत्तर में, त्रिपुरा को उन्नीस सौ बहत्तर में, मेघालय मेघालय को उन्नीस सौ सत्तर में स्वायत्त राज्य का दर्जा दिया गया, उन्नीस सौ बहत्तर में इसको यूटी का दर्जा दिया गया और उन्नीस सौ सत्तासी में एक राज्य बनाया गया। इस प्रकार बांग्लादेश के जो पूरब में स्थित भारतीय क्षेत्र पर है, मणिपुर को छोड़ करके असम के अंतर्गत माना जाया करता था। ठीक है, तो इसको पॉइंट के रूप में लिखते हैं, असम राज्य के अंतर्गत असम राज्य में पहले या असम असम राज्य के अंतर्गत असम राज्य में पहले मणिपुर को छोड़ करके, पॉइंट नंबर तीन स्थापना में लिखते हैं, असम राज्य में मणिपुर को छोड़ करके बांग्लादेश के पूरब में स्थित संपूर्ण भारतीय क्षेत्रफल शामिल था। असम राज्य में मणिपुर को छोड़ करके बांग्लादेश के पूरब में स्थित पूरब में स्थित भारतीय क्षेत्र का संपूर्ण भूभाग सम्मिलित था। ठीक है, लेकिन क्षेत्रीय मांगों के आधार पर लेकिन क्षेत्रीय मांगों के आधार पर एक संवैधानिक प्रक्रिया के द्वारा लेकिन क्षेत्रीय मांगों के आधार पर तथा एक संवैधानिक प्रक्रिया के आधार पर इसको विभिन्न राज्यों में बांट दिया गया, जैसे अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय। ठीक है, पॉइंट नंबर तीन कंप्लीट होता है हमारा। तो हम पढ़ चुके हैं, परिचय पढ़ लिया हमने, स्थापना पढ़ लिया है, इसकी स्थापना हमने 26 जनवरी 1950, ये तो हमने नोट कर लिया है। राजधानी दिसपुर भी हमने नोट कर लिया है। अब पढ़ते हैं कि भाषा। ठीक है, तो यहाँ की जो भाषा है असमिया, बोडो, कार्बी, बांग्ला भाषाएं यहाँ प्रमुख रूप से बोली जाती हैं। ठीक है, कौन कौन सी भाषा बोली जाती हैं? असमिया, बोडो, कार्बी तथा बांग्ला भाषाएं प्रमुख रूप से बोली जाती हैं। लेकिन असमिया तथा बोडो भाषाएं क्षेत्रीय तथा आधिकारिक दर्जा रखती हैं। अर्थात यहाँ के जो असम के 40 परसेंट लोग हैं वो बोडो भाषा का प्रयोग करते हैं और 60 परसेंट लोग असमिया, पचास परसेंट लोग असमिया भाषा का प्रयोग करते हैं और 10 परसेंट आपका बांग्ला है, हिंदी है, अंग्रेजी भाषा का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो बोडो तथा असमिया भाषा प्रमुख क्षेत्रीय तथा आधिकारिक दर्जा रखती हैं। और जो बंगला भाषा है, बंगला भाषा है वो यहाँ पर आपकी बराक घाटी है, बराक घाटी के, बराक घाटी के तीन जिलों में अपना आधिकारिक दर्जा रखती है। हिंदी काव्य के प्रथम कवि सरहपा थे, ठीक है, आपको मालूम होगा हिंदी काव्य के प्रथम कवि सरहपा के कविताओं में असमिया भाषा के चिन्ह पाए जाते हैं। कभी-कभी क्वेश्चन ये पूछ लिया करता है कि सरहपा के कविताओं में पूर्वोत्तर राज्यों में से किस भा-, किस राज्य की भाषा के अंश पाए जाते हैं, तो वो असमिया भाषा के अंश हैं। ठीक है, कौन-कौन सी भाषा यहाँ बोली जाती हैं? आपकी असमिया हो गई, बोडो हो गई, ये प्रमुख और क्षेत्रीय भाषाएं हैं। फिर आपकी बंगला हो गई, हिंदी हो गई। बंगला भाषा बराक घाटी के तीन जिलों में अपना आधिकारिक दर्जा रखती है और असमिया तथा बोडो प्रमुख क्षेत्रीय तथा आधिकारिक दर्जा रखने वाली भाषाएं हैं। ठीक है, सरहपा की कविताओं में असमिया भाषा कुछ अंश पाए जाते हैं, तो भाषा के अंतर्गत लिखते हैं असम में असमिया, बोडो, बंगला भाषाएं प्रमुख रूप से बोली जाती हैं। असम में बोडो, असमिया, बंगला भाषाएं प्रमुख रूप से बोली जाती हैं। इसके अलावा कार्बी भाषाएं भी बोली जाती है। कार्बी क्षेत्र में कार्बी भाषा बोली जाती है। कौन-कौन सी? असमिया, बोडो, बंगला। कार्बी क्षेत्र में जो कार्बी पठार है उस क्षेत्र में कार्बी भाषा बोली जाती है। असम में असमिया, बोडो, कार्बी तथा बंगला भाषाएं प्रमुख रूप से बोली जाती हैं, लेकिन असमिया तथा बोडो प्रमुख क्षेत्रीय तथा आधिकारिक दर्जा रखती हैं। लेकिन असमिया तथा बोडो प्रमुख क्षेत्रीय तथा आधिकारिक दर्जा रखती हैं। बराक घाटी के तीन जिलों में बंगला भाषा प्रमुख रूप से आधिकारिक दर्जा रखती है, प्रमुख रूप से बोली जाती है। अर्थात बराक घाटी के तीन जिलों में बंगला भाषाएं प्रमुख रूप से बोली जाती हैं। ठीक है, पॉइंट नंबर टू नोट करते हैं। सातवीं आठवीं शताब्दी में हिंदी के प्रथम कवि, सातवीं व आठवीं शताब्दी में हिंदी के प्रथम कवि सरहपा के कविताओं में, सरहपा के कविताओं में असमिया भाषा के चिन्ह मौजूद हैं या चिन्ह पाए जाते हैं। ठीक है, सातवीं या आठवीं शताब्दी में असमिया भाषा के प्रमुख चिन्ह पाए जाते हैं। ये हमने भाषा पढ़ ली है। अब हम पढ़ेंगे भौगोलिक तथ्य के बारे में कि असम में कौन-कौन सी पहाड़ी हैं, कौन से पठार हैं तथा असम को कितने भागों में विभक्त किया गया है, ये पढ़ेंगे हम।
देखिए, असम के जो भौगोलिक तथ्य के अंतर्गत असम को हम तीन भागों में विभक्त करते हैं, ठीक है। पहला पहला भाग है आपका उत्तर का मैदान या brahmaputra का मैदान, उत्तर का मैदान या brahmaputra का मैदान, ठीक है। तो यह है आपका उत्तरी क्षेत्र का मैदान, ठीक है। इस उत्तरी क्षेत्र के मैदान में आपका जो brahmaputra इसकी सबसे बड़ी नदी है, ये बहती है, ठीक है। तो जो उत्तर का मैदान है इसकी ढाल प्रवणता बिल्कुल कम है, अर्थात इसका जो ढाल है बिल्कुल कम है, जिसकी वजह से जो brahmaputra नदी है बिल्कुल धीरे धीरे बहती है और अपनी कई भागों में बढ़ जाती है, ठीक है, जिसकी वजह से छोटे छोटे नदी द्वीपों का निर्माण होता है, जैसे माजुली द्वीप या उमानंदा, उमानंदा जो भारत का सबसे छोटा नदी द्वीप है और माजुली द्वीप विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, इन्हीं इन्हीं क्षेत्र पर निर्माण होता है। इसकी ढाल प्रवणता कम होने के कारण ये जो पूरा क्षेत्र है ये brahmaputra नदी के बाढ़ से पीड़ित रहता है, ठीक है। तो ये उत्तर का मैदान हो गया। तो इसमें पॉइंट नंबर एक नोट करते हैं, यह असम के उत्तर क्षेत्र पर, ये असम के बिल्कुल उत्तर क्षेत्र पर स्थित है। नंबर एक, यह असम के उत्तर क्षेत्र में स्थित है। इस क्षेत्र की नंबर टू, इस क्षेत्र की ढाल प्रवणता, इस क्षेत्र की ढाल प्रवणता बिल्कुल कम होने के कारण, बिल्कुल कम होने के कारण brahmaputra नदी कई भागों में विभक्त हो जाती है, अर्थात अब कई भागों में बढ़ जाती है। ढाल प्रवणता बिल्कुल कम होने के कारण brahmaputra नदी इस क्षेत्र में कई भागों में बढ़ जाती है, जिसकी वजह से, जिसकी वजह से छोटे-छोटे नदी द्वीपों का निर्माण होता है, जिसकी वजह से छोटे-छोटे नदी द्वीपों का निर्माण होता है, जैसे माजुली द्वीप, माजुली द्वीप, उमानंदा द्वीप, उमानंदा नदी द्वीप, ठीक है। ये नदियों में द्वीप बनते हैं ना, तो नदी द्वीप बोल जाएगा। माजुली नदी द्वीप, उमानंदा नदी द्वीप। नंबर तीन, पॉइंट नंबर तीन नोट करिए। पॉइंट नंबर तीन में यह, इसकी ढाल प्रवणता बिल्कुल कम होने के कारण यह क्षेत्र brahmaputra नदी की बाढ़ से पीड़ित रहता है, ठीक है। इस क्षेत्र की ढाल प्रवणता बिल्कुल कम होने के कारण यह पूरा क्षेत्र brahmaputra नदी की बाढ़ से पीड़ित रहता है, ठीक है। हम इसके तीनों पॉइंट पढ़ लिया है, उत्तर के मैदान या brahmaputra, उत्तर का मैदान या brahmaputra, brahmaputra का मैदान, ठीक है, brahmaputra का मैदान, उत्तर का मैदान या brahmaputra का मैदान, तो इसमें पहला पॉइंट यह है बिल्कुल उत्तर में स्थित है। दूसरा पॉइंट यह है कि इसकी ढाल प्रवणता बिल्कुल कम है, जिसके कारण brahmaputra नदी कई भागों में बढ़ जाती है, जिसकी वजह से छोटे छोटे नदी द्वीपों का जन्म होता है, जैसे कि majuli द्वीप तथा उमानंदा द्वीप। नंबर तीन, ढाल प्रवणता कम होने के कारण ये पूरा पूरा ये पूरा क्षेत्र है brahmaputra नदी की बाढ़ से पीड़ित रहता है। ठीक है, दूसरा आपका उत्तर का मैदान या brahmaputra मैदान हमने पढ़ लिया। दूसरा है आपका मिकिर, मिकिर तथा उत्तर कछार का पहाड़ी क्षेत्र, उत्तर कछार का पहाड़ी क्षेत्र। भौगोलिक तथ्य के अंतर्गत जो असम को हम तीन भागों में विभक्त करते हैं, पहला है आपका brahmaputra का मैदान या उत्तर का मैदान, दूसरा है मिकिर तथा उत्तर कछार का पहाड़ी क्षेत्र, मिकिर तथा उत्तर कछार का पहाड़ी क्षेत्र। देखिए ये बीच का पार्ट होता है, इसमें क्या है कि मिकिर तथा उत्तर कछार के पहाड़ी क्षेत्र में इसकी ढाल प्रवणता बिल्कुल बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से brahmaputra तथा brahmaputra तथा उसकी सहायक नदियों द्वारा लाए गए अवसाद अत्यधिक तेजी के साथ आगे बढ़ते हैं। ठीक है, इसके ढाल प्रवणता अत्यधिक ज़्यादा होने के कारण brahmaputra तथा उसकी सहायक नदियों द्वारा लाए गए अवसादों को लेकर यह नदी बहुत तेजी के साथ आगे बढ़ती है। तो नोट करते हैं, इस क्षेत्र की ढाल प्रवणता बहुत ज़्यादा होने के कारण brahmaputra तथा उसकी सहायक नदियां अपने अपने अवसादों को लेकर बहुत तेजी के साथ आगे बढ़ती हैं। इस क्षेत्र की ढाल प्रवणता बहुत ज़्यादा होने के कारण brahmaputra तथा उसकी सहायक नदियां अवसादों को लेकर बहुत तेजी के साथ आगे बढ़ती हैं। नंबर तीन, surma nadi ghati और उत्तर कछार का मैदान, कछार का मैदान। ये तीसरा है जो हम असम को तीन भाग में व्यक्त करते हैं, वो तीसरा है। इसमें surma nadi ghati और उत्तर का कछार, उत्तर कछार का मैदान। पहले हम उत्तर कछार का पहाड़ी क्षेत्र पढ़ा है, पढ़ा है, अब हम पढ़ेंगे उत्तर कछार का मैदान या surma nadi ghati। देखिए, जब मिकिर तथा उत्तर कछार के पहाड़ी क्षेत्र का ढाल बहुत तेज, ढाल प्रवणता बहुत ज़्यादा होती है, जिसके कारण ये brahmaputra तथा उसकी सहायक नदियां अवसादों को लेकर आगे बढ़ती हैं। तो अवसादों को जब लेकर आगे बढ़ती हैं तो इस क्षेत्र पर आ जाती हैं, surma nadi ghati तथा उत्तर कछार के मैदान। इन अवसादों के कारण यहाँ पर एक विस्तृत मैदान का निर्माण होता है। असम के एक विस्तृत मैदान का निर्माण होता है जो असम के बिल्कुल दक्षिण में स्थित है, असम के बिल्कुल नीचे स्थित है। ठीक है, इस surma nadi ghati में पेट्रोलियम तथा प्राकृतिक गैस के प्रचुर भंडार पाए जाते हैं। इस surma nadi ghati में प्राकृतिक गैस तथा पेट्रोलियम के विशाल भंडार पाए जाते हैं। नोट करते हैं, brahmaputra तथा उसकी सहायक नदियों, brahmaputra तथा उसकी सहायक नदियों द्वारा लाए गए अवसादों के कारण इस क्षेत्र का निर्माण होता है। brahmaputra तथा उसकी सहायक नदियों द्वारा लाए गए अवसादों के कारण surma नदी घाटी तथा उत्तर कछार का मैदान का निर्माण होता है। उत्तर कछार के मैदान का निर्माण होता है। इस क्षेत्र में पेट्रोलियम तथा प्राकृतिक गैस के विशाल भंडार पाए जाते हैं। पॉइंट नंबर टू, इस क्षेत्र में पेट्रोलियम तथा प्राकृतिक गैस के विशाल भंडार पाए जाते हैं। ठीक है, ये हमारा तीन भागों में जो हमने विभक्त किया था इसको हमने पढ़ लिया है। अब पढ़ते हैं असम की पहाड़ियां। ठीक है, असम की जो तीन पहाड़ियां हैं, बराइल, रेगमा, मिकिर। ये आपकी बराइल हो गई, ये आपकी मिकिर हो गई, बराइल, रेगमा, मिकिर, ये आपकी बराइल, रेगमा, मिकिर, ये हो गई आपकी बराइल, रेगमा, ये आपकी मिकिर। तीन पहाड़ी हैं असम की। तो लिख लेते हैं असम की पहाड़ी। असम की पहाड़ी के अंतर्गत लिखते हैं, असम में तीन पहाड़ियां प्रमुख रूप से पाई जाती हैं। नंबर एक बराइल, रेगमा, मिकिर। कौन कौन सी? नंबर एक बराइल, नंबर टू रेगमा, नंबर तीन मिकिर। ठीक है, असम के पहाड़ी के अंतर्गत लिखते हैं, हेडिंग डालिए असम की पहाड़ी। असम की प्रमुख रूप से तीन पहाड़ियां पाई जाती हैं। नंबर एक बराइल, नंबर दो रेगमा, नंबर तीन मिकिर। ठीक है, अब बात करते हैं कार्बी एलोंग का पठार। कार्बी एलोंग का पठार हमने पढ़ लिया, पहाड़ी पढ़ लिया है, बराइल, रेगमा, मिकिर, कार्बी एलोंग का पठार। इसके अंदर समझते हैं, हमने जब मेघालय पढ़ा था तो मेघालय में हमने पढ़ा था शिलांग पठार। जो शिलांग पठार है वो मेघालय के अंतर्गत सीमित नहीं है, ये आपका असम के कार्बी एलोंग जिलों तक भी फैला हुआ है। ये, ये शिलांग पठार जो है असम के कार्बी एलोंग क्षेत्र तक फैला हुआ, इसी वजह से इसको कार्बी एलोंग का पठार भी कहा जाता है, इस शिलांग पठार को। ठीक है, कभी-कभी आ जाए कि कार्बी एलोंग का पठार कहाँ स्थित है, तो असम में है। ठीक है, तो ये सा-, ए, लिख लेते हैं असम का पठार, ये आपका कार्बी एलोंग है। ठीक है, शिलांग का पठार असम के कार्बी एलोंग तक फैला हुआ है, इसी वजह से इस पूरे क्षेत्र को कार्बी एलोंग का पठार कहते हैं। ये हेडिंग डाल लेते हैं कार्बी एलोंग का पठार। इसके अंतर्गत लिखते हैं मेघालय के, मेघालय में स्थित शिलांग पठार असम के कार्बी एलोंग क्षेत्रों तक फैला हुआ है, जिसकी वजह से इस पूरे क्षेत्र को कार्बी एलोंग का पठार भी कहा जाता है। ठीक है, अब पढ़ते हैं brahmaputra नदी।
brahmaputra नदी असम की सबसे बड़ी नदी और सबसे प्रमुख नदी है। इसकी 35 सहायक नदियां हैं। ठीक है, यह नदी तिब्बत में, देखिए यह नदी तिब्बत में, ये तिब्बत है आपका, तिब्बत में मरियन ला दर्रा ही है आपका, मरियन ला दर्रा, मरियन ला दर्रा, और यहीं पर आपका एक सरोवर है, एक मरियन ला, मरियन ला दर्रे के पास स्थित एक ग्लेशियर है। ठीक है, तो इस मरियन ला दर्रा के पास स्थित एक ग्लेशियर जिसका नाम है चेमा युंगडुंग ग्लेशियर। क्या नाम है? चेमा युंग डुंग ग्लेशियर। जो brahmaputra नदी है तिब्बत के मरियन ला दर्रे के पास स्थित चुंग चेमा युंगडुंग ग्लेशियर से निकलती है। ठीक है, ये निकलती है और नमचा बरवा पर्वत के पश्चिमी किनारे से, ये आपका नमचा बरवा पर्वत है, नमचा बरवा पर्वत के पश्चिमी किनारे से भारत में एक तीखा मोड़ लेते हुए प्रवेश करती है। ठीक है, कहाँ से निकलती है? मरियन ला, मरियन ला दर्रे के पास स्थित चेमायुंगडुंग ग्लेशियर से निकलती है। इसको तिब्बत में सांगपो के नाम से भी जानते हैं, सांगपो, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है शुद्ध करने वाला। किस नाम से जानते हैं? सांगपो के नाम से, जिसका अर्थ होता है शुद्ध, शुद्ध करने वाला। यह आपका नामचा बरवा, नामचा बरवा पर्वत के पश्चिमी किनारे से भारत में प्रवेश करती है। ये असम में पूरब से पश्चिम की तरफ प्रवाहित होते हुए धुबरी जिले के निकट धुबरी के पास बांग्लादेश में प्रवेश कर जाती है। ठीक है, इसकी 35 सहायक नदियां हैं। ढाल प्रवणता बिल्कुल कम होने के मैंने पहले बताया, ढाल प्रवणता बिल्कुल कम होने के कारण यहाँ पर छोटे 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 नदी द्वीपों का जन्म होता है, जैसे मौजली द्वीप तथा उमानंदा। इसकी 35 सहायक नदियां हैं। तो brahmaputra नदी हेडिंग डाल लीजिए, brahmaputra नदी लिखते हैं brahmaputra नदी के बारे में। पॉइंट नंबर 1, यह असम की प्रमुख नदी है। यह असम की सबसे बड़ी और प्रमुख नदी है। इसकी 35 सहायक नदियां हैं। यह असम की सबसे बड़ी व प्रमुख नदी है, ये नदी है। यह असम की सबसे बड़ी व प्रमुख नदी है। इसकी 35 सहायक नदियां हैं। पॉइंट नंबर 2, यह तिब्बत के मरियन ला दर्रे के पास स्थित चेमा युंगडुंग ग्लेशियर से निकलती है। यह तिब्बत में स्थित मरियन ला दर्रे के पास स्थित चेमा युंगडुंग ग्लेशियर से निकलती है। इस नदी को तिब्बत में सांगपो के नाम से जाना जाता है। इस नदी को तिब्बत में सांगपो के नाम से जाना जाता है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है शुद्ध करने वाला, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है शुद्ध करने वाला। यह भारत में नामचा बा, नामचा बरवा, नामचा बरवा पर्वत के पश्चिम, पश्चिम की तरफ से भारत में प्रवेश करती है। यह भारत में नामचा बरवा पर्वत के पश्चिम की तरफ से भारत में प्रवेश करती है।
यह असम में पूरब से पश्चिम में प्रवाहित होते हुए धुबरी धुबरी के पास बांग्लादेश में प्रवेश कर जाती है। यह असम में पूरब से पश्चिम में प्रवाहित होते हुए धुबरी के निकट या धुबरी के पास बांग्लादेश में प्रवेश कर जाती है। पॉइंट नंबर थ्री, प्रवाह क्षेत्र कम ढलवा होने के कारण या प्रवाह क्षेत्र कम होने के कारण यह नदी कई वितरकाओं में विभाजित हो जाती है। प्रवाह क्षेत्र प्रवाह क्षेत्र कम होने के कारण यह नदी कई वितरकाओं में विभाजित हो जाती है, जिसकी वजह से छोटे छोटे नदी द्वीपों का जन्म होता है, जिसकी वजह से छोटे छोटे नदी द्वीपों का जन्म होता है। जैसे आपका माजुली द्वीप विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, माजुली द्वीप विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, अभी हमने पढ़ा है। उमानंदा विश्व का सबसे छोटा नदी द्वीप है, अभी हमने पढ़ा है इसके बारे में, ठीक है। यह नदी वर्षा काल में इसकी जो चौड़ाई है दो से आठ किलोमीटर, दो से आठ किलोमीटर इसकी चौड़ाई हो जाती है। वर्षा काल में इस नदी की चौड़ाई दो से आठ किलोमीटर हो जाती है, जिसकी वजह से यह नदी एक झील जैसी प्रतीत होती है, जिसकी वजह से यह नदी एक झील जैसी प्रतीत होती है। इस नदी की पैंतीस सहायक नदियां हैं, ठीक है। हमने भौगोलिक तत्व पढ़ लिया है, brahmaputra नदी पढ़ लिया है। अब जब इसका कौन कौन सी नदियां इसमें आके मिलती हैं, मानस, अमो, संकोश और सुवर्णसिरी वगैरह, इसकी जो विस्तृत एक हम जब पढ़ेंगे नदी तंत्र के में, जब हम पढ़ेंगे brahmaputra नदी तंत्र, तो एक पूरा एक डरा डरा बना के कौन कौन से किनारे पे से प्रवेश करती है, किस दर्रे से होकर भारत में प्रवेश करती है, अरुणाचल प्रदेश में दिबांग, दिहांग, लोहित आके मिलती हैं, ठीक है, भूटान से निकलने वाली मानस, अमो, संकोश इसमें मिलती हैं। इसका पूरा नदी तंत्र हम बाद में पढ़ेंगे। अब पढ़ते हैं खनिज के बारे में। असम के जो मेन संपदा है, जो मेन आपका मिनरल्स है, वो पेट्रोलियम तथा प्राकृतिक गैस के विशाल भंडार पाए जाते हैं। कोयला तथा खनिज तेल इस राज्य के प्रमुख संपदाएं हैं। कोयला तथा खनिज तेल, कोयला तथा खनिज तेल इस प्रदेश की प्रमुख संपदाएं हैं। खनिज तेल के मामले में अगर बात करें तो 450 लाख टन, कितना? 450 लाख टन, 450 लाख टन पूरे भारत का 50% इसी राज्य में पाया जाता है। खनिज तेल की बात करें तो 450 लाख टन लगभग भारत का 50% इसी राज्य में पाया जाता है। अब असम के किन किन क्षेत्रों में ये प्राकृतिक गैस व खनिज तेल के विशाल भंडार पाए जाते हैं, तो उनमें से उन क्षेत्रों में से आप डिगबोई का नाम सुना होगा। पहला तेल कुआं जो भारत का खोदा गया है वो डिगबोई, हगरीजन मोरान, सुरमा नदी घाटी तथा नहर कटिया प्रमुख रूप से ये स्थल है जहां पर प्राकृतिक गैस व कोयला, पेट्रोलियम तथा प्राकृतिक गैस के विशाल भंडार पाए जाते हैं। कौन कौन से स्थान है? डिगबोई, ठीक है, नहर कटिया, हगरीजन मोरान, सुरमा नदी घाटी क्षेत्र, सुरमा नदी घाटी क्षेत्र अभी हमने पढ़ा है, सुरमा नदी घाटी क्षेत्र। इनमें कोयला तथा खनिज तेल के संपूर्ण भंडार पाए जाते हैं, बहुत ज्यादा भंडार पाए जाते हैं। लेकिन सुरमा नदी घाटी तथा हगरीजन मोरान में प्राकृतिक गैस के भी विशाल भंडार पाए जाते हैं। अर्थात खनिज तेल के साथ साथ खनिज तेल, पेट्रोलियम और खनिज तेल के साथ साथ यहाँ पर प्राकृतिक गैस के विशाल भंडार पाए जाते हैं। कभी कभी क्वेश्चन आ जाता है कि चार ऑप्शन में से किस ऑप्शन में, मतलब किस विकल्प में खनिज तेल के साथ साथ प्राकृतिक गैस के भी विशाल भंडार पाए जाते हैं, तो हगरीजन मोरान तथा सुरमा नदी घाटी है। बाकी सभी में खनिज तेल के विशाल भंडार पाए जाते हैं। ठीक है, तो इसको लिख लेते हैं खनिज तेल के अंतर्गत। कोयला तथा खनिज तेल असम की प्रमुख संपदाएं हैं। पॉइंट नंबर एक, कोयला तथा खनिज तेल असम की प्रमुख संपदाएं हैं। कोयला तथा खनिज तेल असम की प्रमुख संपदा है। खनिज तेल खनिज तेल का अनुमानित भंडार 450 लाख टन, लगभग भारत का 50% इसी राज्य में पाया जाता है। खनिज तेल में खनिज तेल में खनिज तेल का लगभग 450 लाख टन, भारत का 50% इसी राज्य में पाया जाता है। पॉइंट नंबर तीन, खनिज तेल के मामले में पॉइंट नंबर तीन नोट करिए। यहाँ तेल क्षेत्रों में यहाँ तेल क्षेत्रों में यहाँ तेल क्षेत्रों में डिगबोई, नहरकटिया, हगरीजन मोरान तथा सुरमा नदी सुरमा नदी घाटी क्षेत्र प्रमुख रूप से हैं। असम के प्रमुख तेल क्षेत्रों में डिगबोई, नहरकटिया, हगरीजन मोरान, सुरमा नदी घाटी क्षेत्र प्रमुख रूप से सम्मिलित हैं। पॉइंट नंबर तीन, हगरीजन मोरान तथा सुरमा नदी घाटी क्षेत्र में खनिज तेल के साथ साथ प्राकृतिक गैस के विशाल भंडार पाए जाते हैं। ठीक है, हगरीजन मोरान तथा सुरमा नदी घाटी क्षेत्र में खनिज तेल के साथ साथ प्राकृतिक गैस के विशाल भंडार पाए जाते हैं। ठीक है, इस प्रकार हमने खनिज तेल पढ़ लिया है। अब पढ़ेंगे हम अब पढ़ेंगे हम वन्य एवं वन्य जीवन, बहुत इंपॉर्टेंट है वन्य एवं वन्य जीवन। वन्य एवं वन्य जीवन के अंतर्गत हम पढ़ेंगे, सबसे पहले हम पढ़ेंगे kaziranga_national_park। कौन सा? kaziranga_national_park। ये 1985 से विश्व धरोहर सूची में शामिल है, विश्व धरोहर सूची में शामिल है। किसके लिए प्रसिद्ध है? एक सींग, एक सींग वाले गैंडों के लिए, एक सींग वाले गैंडों के लिए kaziranga_national_park हो गया। नंबर दो मा, मानस हो गया। ये किसके लिए प्रसिद्ध है? रॉयल बंगाल टाइगर के लिए, रॉयल बंगाल टाइगर के लिए। तीन हम पढ़ेंगे, एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है सोनाई रुपाई, सोनाई रुपाई प्राकृतिक विविधता के लिए बहुत प्रसिद्ध है, प्राकृतिक विविधता के लिए, ठीक है। तो वन्य एवं वन्य जीवन के अंतर्गत पहला पहला यह है kaziranga_national_park 1985 से विश्व धरोहर सूची में शामिल है। किसके लिए प्रसिद्ध है? एक सींग वाले गैंडों के लिए प्रसिद्ध है। दूसरा है मानस, किसके लिए प्रसिद्ध है? रॉयल बंगाल टाइगर के लिए। एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है सोनाई रुपाई, किसके लिए प्रसिद्ध है? प्राकृतिक विविधता के लिए प्रसिद्ध है। ये तीन हो गए, ठीक है। अब है आपका, इसके बाद हम पढ़ेंगे प्रमुख नृत्य के बारे में, थोड़ा सा वॉश कर लेते हैं, ठीक है। तो इसको लिख लेते हैं पहले। वन्य एवं वन्य जीवन के अंतर्गत पहला है kaziranga_national_park। लिखिए kaziranga_national_park, हेडिंग हेडिंग डालिए। तो इसके अंतर्गत लिखिए kaziranga_national_park 1985 से विश्व धरोहर सूची में शामिल है। kaziranga_national_park 1985 से विश्व धरोहर सूची में शामिल है। यह एक सींग वाले गैंडों के लिए प्रसिद्ध है। यह एक सींग वाले गैंडों के लिए प्रसिद्ध है। नंबर दूसरा लिखिए मानस, दूसरा लिखिए मानस रॉयल बंगाल टाइगर के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए प्रसिद्ध है? रॉयल बंगाल टाइगर के लिए प्रसिद्ध है। नंबर तीन लिखिए सोनाई रुपाई प्राकृतिक विविधता के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। ये पढ़ चुके हम। अब हम पढ़ेंगे प्रमुख नृत्य पढ़ेंगे। तो प्रमुख नृत्य के बारे में बिहू यहाँ का प्रमुख नृत्य है, लिख लीजिए बिहू यहाँ का प्रमुख नृत्य है, ठीक है। और असम चाय उत्पादन के मामले में भारत में नंबर एक पाया जाता है। चाय उत्पादन के मामले में असम का, असम नंबर एक पर है। असम का स्थान पहले नंबर पर है चाय उत्पादन के मामले में। प्रमुख व्यक्तित्व की बात करेंगे, प्रमुख व्यक्तित्व में पहला है आपका शंकरदेव। कौन सा? शंकरदेव। आपने भक्ति आंदोलन सुना होगा। भक्ति आंदोलन के समय ये असमिया भाषा के प्रमुख कवि थे। कौन थे? शंकरदेव। हेडिंग डाल लीजिए। प्रमुख नृत्य आपने डाल लिया होगा और बिहू लिख लिया होगा। चाय उत्पादन असम का, उसमें आपका अलग से एक पॉइंट में लिख लीजिए। चाय उत्पादन के मामले में असम का पहला स्थान है भारत में। प्रमुख व्यक्तित्व की हेडिंग डालिए, उसमें पहला नाम लिखिए शंकरदेव, उसमें लिखिए शंकरदेव भक्ति आंदोलन के समय असमिया भाषा के प्रमुख कवि थे। लिखिए शंकरदेव में हेडिंग डालिए, हेडिंग डालिए शंकरदेव, उसमें लिखिए भक्ति आंदोलन के समय शंकरदेव असमिया भाषा के प्रमुख कवि हैं। नंबर दूसरा लिखो भूपेन हजारिका।
सुना होगा नाम भूपेन हजारिका। भूपेन हजारिका भारत रत्न तथा दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित एक प्रसिद्ध गायक हैं। भूपेन हजारिका दादा साहब फाल्के पुरस्कार तथा भारत रत्न से सम्मानित एक प्रसिद्ध गायक हैं। नंबर तीन नोट करिए, गोपीनाथ बारडोलोई। गोपीनाथ गोपीनाथ बारडोलोई, नाम सुना है आपने? बारडोलोई ये असम के पहले सीएम थे। असम प्रदेश के पहले सीएम कौन थे? गोपीनाथ बारडोलोई। स्वायत्त राज्य क्षेत्र आपने नाम सुना है? स्वायत्त राज्य क्षेत्र किसी किसी राज्य में स्वायत्त राज्य का दर्जा दिया दिया जाता है, जैसे कि दिया जाता है, जैसे कि वेस्ट बंगाल में आपको दार्जिलिंग को स्वायत्त राज्य का दर्जा दिया गया है। इसके बाद आपका अरुणाचल प्रदेश में भी स्वायत्त राज्य का कुछ क्षेत्रों में दर्जा दिया गया है। मिजोरम में भी स्वायत्त राज्य का दर्जा दिया गया है। मणिपुर में भी कुछ राज्यों में स्वायत्त राज्य का दर्जा दिया गया है। मेघालय में भी स्वायत्त राज्य का दर्जा दिया गया है। ठीक है, तो इसी तरह जो स्वायत्त राज्य का दर्जा देने का जो कंसेप्ट है वो गोपीनाथ बारडोलोई का है। कभी गोपीनाथ बारडोलोई के ही देन है। ये असम के पहले मुख्यमंत्री थे। कभी कभी क्वेश्चन ये आ जाता है कि जो स्वायत्त राज्य क्षेत्र का कंसेप्ट किस व्यक्ति के द्वारा दिया गया, तो वो गोपीनाथ बारडोलोई असम के पहले मुख्यमंत्री। नोट करिए, गोपीनाथ बारडोलोई असम के पहले मुख्यमंत्री। पॉइंट नंबर टू, स्वायत्त राज्य क्षेत्र का कंसेप्ट इन्हीं की देन है। स्वायत्त राज्य क्षेत्र का कंसेप्ट इन्हीं की देन है। स्वायत्त राज्य क्षेत्र की जो संकल्पना है गोपीनाथ बारडोलोई की ही देन है। इसके बाद गोपीनाथ बारडोलोई के बाद आप kaziranga_national_park तो पढ़ ही चुके हैं, वो भी एक तरह से प्रमुख व्यक्तित्व के अंतर्गत असम के आता है। इसके बाद हम पढ़ेंगे Bodo peace accord. Bodo peace accord, Bodo शांति समझौता, Bodo Peace Accord 2020 union minister Amit Shah तथा बोडो नेताओं के बीच हुआ था। इस समझौते के तहत जो बोडो भाषी लोग हैं, ठीक है, ये जो Bodo Peace Accord, हम एक बहुत बड़ा टॉप अलग से टॉपिक बना के पढ़ेंगे। जो Bodo Peace Accord है, जो आपके brahmaputra नदी के उत्तर में जो बोडो भाषी लोग हैं उनको स्वायत्त राज्य का दर्जा देना था। वो कुल मिला के ट्राइब से आदिवासी क्षेत्र है बोडो भाषी के लोग, तो ये लोग एक सुवेरियन कंट्री की मांग कर रहे हैं, मतलब एक अलग राज्य के अलग देश की मांग कर रहे हैं, लेकिन वो अब स्वायत्त क्षेत्र में मान गए हैं कि हमको एक स्वायत्त क्षेत्र दिया जाए। तो brahmaputra नदी के उत्तर तरफ जो चार जिले हैं, यहाँ पर जो चार जिले हैं, चार जिले हैं कोकराझार, कोकराझार, उदलगिरी, बक्सा तथा चिरांग। कौन कौन से चार जिले हैं? कोकराझार, उदलगिरी, बक्सा तथा चिरांग। इस चार जिले को एक बीटीएडी, बीटीएडी का दर्जा दिया गया है, बोडो टेरिटोरियल Bodo territorial autonomous district, Bodo territorial autonomous district का दर्जा दिया गया है, बीटीएडी का दर्जा दिया गया है इस पीस अकॉर्ड के तहत। और उनको एक तरह से पॉलिटिकल पावर भी दिया गया है बहुत ज़्यादा <coughs> अपना विकास करने के लिए। तो ये एक बहुत ऐतिहासिक समझौता है, इसको हम बाद में पढ़ेंगे। दो इतना बार समझ लीजिए कि 2020 में यूनियन मिनिस्टर अमित शाह तथा बोडो नेताओं के बीच हुआ था। इस पीस अकॉर्ड के थ्रू brahmaputra नदी के उत्तर में रहने वाले चार जीरो, चार जिलों में बोडो बीटीएडी क्षेत्र घोषित किया गया है, बोडो टेरिटोरियल ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट घोषित किया गया। कौन कौन से वो जिले हैं? कोकराझार, चिरांग, बक्सा तथा उदलगिरी। ठीक है, ये हमने सेवन सिस्टर स्टेट के सातों राज्य कंप्लीट कर लिया है, आज हमने लिखा भी है। इसके बाद हम पढ़ेंगे सेवन पूर्वोत्तर राज्य का अंतिम स्टेट सिक्किम के बारे में। ठीक है, इसके बारे में मिलते हैं, तब तक के लिए गुड नाइट।